आज हम बनाएंगे CABBAGE CURRY। तो ये CABBAGE CURRY के लिए हम लोग फ्रेश कैबेज ले लेते हैं। यहाँ पर अभी ठंड के मौसम का जो फ्रेश कैबेज आने लगा है वही कैबेज लेते हैं। और उसके साथ साथ लेते हैं कुछ आलू, मतलब छोटे छोटे नए आलू जो उठने आया है। तो आलू को मैंने चार हिस्से में काट लिया है। यहाँ पर आलू मीडियम साइज़ का, मीडियम से छोटा, थोड़ा सा छोटा आलू लिया है, उसको मैंने चार हिस्सों में काटा है। और यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी ले लिया है। पत्ता गोभी को मैंने एकदम पतला पतला बारीक बारीक करके काट लिया है। इसको काट के धो के साफ़ करके एकदम पानी भी इसका निकाल के रखिएगा, नहीं तो क्या होगा जब हम इसको बनाने लगेंगे तो इसका पानी निकलेगा खुद का, और उसके साथ साथ धोने वाला पानी तो जल्दी से नहीं सूखेगा। तो यहाँ पर कढ़ाई पे डाल देते हैं तेल। तेल मैंने लिया है सरसों का तेल ही लिया है, क्योंकि यहाँ पर अगर सरसों का तेल लेंगे ना उसका टेस्ट थोड़ा बहुत अच्छा आता है। तो उसमें डाल देते हैं दो साबुत लाल मिर्च तोड़ के और तीन चार तेज पत्ता। अब इसको थोड़ा सा गर्म होने देते हैं, मतलब फ्राई कर लेते हैं। उसके साथ ही साथ देते हैं यहाँ पर पाँच फ़ोरन और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से थोड़ा सा भून लेंगे। और उसके साथ अभी पहले ऐड कर देंगे आलू, क्योंकि आलू को ना हल्का हम लोग को थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही फ्राई करेंगे। देख लीजिएगा, मैं इसको थोड़ा सा चला लेती हूँ। अभी आलू जैसे ही हल्का सा फ्राई हो जाता है उसमें हम डाल देंगे कैबेज। देखिए हमारा आलू अभी बन चुका है, तो उसमें डाल देते हैं कैबेज। अभी इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से चला लेंगे। अभी यहाँ पर ऐड कर देंगे हल्दी, और हल्दी डालने के बाद भी इसको फिर से दोबारा चला लेंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला के इसको कवर करके कुक करेंगे। कवर करके कुकिंग का टाइम चार से पाँच मिनट का होगा। देखिए चार से पाँच मिनट हो चुका है। हम इसको कवर को खोल के फिर से दोबारा इसको चला लेंगे। अभी ऐड करेंगे हम लोग कुछ सूखे मसाले, जैसे कि यहाँ पर मैंने डाला है लाल मिर्च का पाउडर, मैंने डाला है दो चम्मच। आप जितना तीखा खाएंगे उसके हिसाब से डालिएगा। टू टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। और अब सारे मसाले अच्छी तरह से कैबेज के साथ, पत्ता गोभी के साथ मिक्स कर देंगे, ताकि नीचे वाला जो कैबेज है वो भी ऊपर चला आए और ऊपर वाला कैबेज भी नीचे जाए, ताकि चारों तरफ से ये कैबेज अच्छी तरह से कुक हो जाए। ऐसा नहीं कि आलू जिस तरफ है वो कुक हो गया, बाकी का आलू ऊपर ऐसे रह गया, कुकिंग नहीं हुआ। तो इसीलिए अच्छी तरह से मिला देंगे सारे सब्जियों को। कैबेज हम लोग का ऑलमोस्ट कुक हो चुका है, तो इसलिए अब यहाँ पर डाल देते हैं एक टमाटर। मैंने यहाँ पर दो टमाटर डाला है मीडियम साइज़ का, आप चाहें तो इसमें एक भी डाल सकते हैं। अभी टमाटर को भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसको फिर से कवर कर देंगे ताकि टमाटर हम लोग का गल जाए। वहाँ भी कुकिंग टाइम आपका चार से पाँच मिनट का होगा। तो ये देखिए मैंने इसको फिर से कवर कर दिया। तो चार से पाँच मिनट बाद इसको दोबारा खोलते हैं।
तो यहाँ पर देख ही सकते हैं जो टमाटर हमने डाले थे वो भी ऑलमोस्ट गल चुके हैं। तो अभी इसको अच्छी तरह से चला के कुक करेंगे। जो बाकी का मतलब थोड़ा बहुत रह गया वो भी धीरे धीरे कुक हो जानी है। तो अभी ये वाला जो टाइम है ना, ये वाला कुकिंग जो खोल के हम लोग कुकिंग करेंगे, ये थोड़ा सा हम लोग को टाइम ज़्यादा लगेगा, मतलब पाँच से छः मिनट का टाइम लग सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप लोग को अच्छी तरह से कुकिंग करना है चलाते हुए, मतलब थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, ठीक है, ताकि इसका जो उबला हुआ फ्लेवर, नहीं तो लगेगा ऐसे कि हम लोग बॉयल वाला सब्जी खा रहे हैं, ताकि ये उबला हुआ फ्लेवर ना आए, इसको अच्छी तरह से थोड़ा सा कुक कर लेंगे। अभी तो खैर सीज़न का पत्ता गोभी है तो बहुत जल्दी गल जाता है, लेकिन क्या क्या होता है ना, कभी-कभी सीज़न का, ऑफ सीज़न का तो गलने में टाइम लगता है, खैर कभी-कभी सीजनल पत्ता गोभी भी टाइम लगता है। अगर आपको लगता है कि अभी तक ये सब्जियाँ गला नहीं है तो आपको दोबारा इसको कवर करके कुक कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो थोड़ा सा ढक के कवर करके कुक कर लेंगे ना, तो अगर आप आलू नहीं गला है या टमाटर नहीं गला है वो भी गल जाएगा। तो इसको अच्छी तरह से हम लोग चलाते हुए, मतलब खोल के ऐसे कवर नहीं करके इसको कुक किए, तो इसका कुकिंग ऑलमोस्ट हो गया है अभी। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा घी ऊपर से डाल सकते हैं, लेकिन वो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, क्योंकि इसमें तो हमने फ़िश कुछ डाला नहीं है, तो ऑलमोस्ट ये वेज बन चुका है। <laughs> तो वेज खाने में ना जहाँ पर मतलब अदरक लहसुन प्याज नहीं होता है, उसमें थोड़ा सा अगर घी डालते हैं तो खाना और भी बेहतरीन, मतलब उसका जायका बहुत अच्छा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर मैं अभी घी डाल देती हूँ। घी यहाँ पर मैंने अंदाज़न तीन से चार चम्मच घी डाले हैं। आप चाहें तो यहाँ पर एक चम्मच दो चम्मच जैसा आपको मन चाहे उतना आप घी डाल सकते हैं, ठीक है। मतलब उतना ज़्यादा भी नहीं डालना है, मतलब एक से चार के अंदर ही आप रख सकते हैं। तो ऐसा डाल के मतलब पत्ता गोभी को घी के साथ पका के देखिएगा, सच में बहुत ही अच्छा लगता है। तो बन गया आज का पत्ता गोभी। और इसी के साथ साथ ना मैं अभी बना ले रही हूँ बैंगन फ्राई। तो ये वाला जो बैंगन है ये पतला पतला सा बैंगन है, बहुत ही छोटा, तो इसमें दाना बहुत ही कम होता है, मतलब दाना एकदम आया ही नहीं, और इसका जो स्किन है ना बहुत पतला होता है, तो इसमें ना ज़्यादा तेल नहीं लगता फ्राई करने में। मैंने हल्का सा तेल दिया है, उसमें बैंगन डाल दिया है। अब इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक, और उसी के साथ ही हम यहाँ पर डालते हैं थोड़ा सा हल्दी। और हल्दी डालने के बाद सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर तेल ऑलमोस्ट नहीं है, ठीक है, तेल हम इसमें ज़्यादा डालते नहीं हैं। ये बैंगन इस तरह से फ्राई होता है और इसको अभी ऐसे चलाते हुए छोड़ देंगे कुछ देर के लिए और इसे कवर कर देते हैं। कवर करके चार से पाँच मिनट तक इसे कुक करेंगे। कवर करने के बाद इसको फिर से दोबारा खोल लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये ऑलरेडी एक साइड में कितना सुंदर ब्राउन हो चुका है। तेल तो ऑलमोस्ट है ही नहीं, आप खुद ही देख सकते हैं। तो तेल नहीं है इसलिए इसकी वजह से थोड़ा सा चिपक गया, तो उसको थोड़ा सा क्लीन भी कर लेते हैं और सारे बैंगन को पलट देते हैं ताकि दूसरे साइड भी अच्छी तरह से एकदम गोल्डन ब्राउन हो जाए। और इसको इसी तरह से ही फ्राई करना है। अगर आपको लगता है कि थोड़ा ज़्यादा ही चिपक रहा है, कुछ नहीं, थोड़ा सा मतलब एक चम्मच के करीब आप तेल चारों तरफ दे दीजिए, बस उसी से ही बन जाएगा। और फिर से थोड़ा सा अगर लगता है कि थोड़ा सा कच्चा है, थोड़ा फिर से कवर कर दीजिए, तो बैंगन में तेल ज़्यादा लगेगा भी नहीं और ये पूरा कुक हो जाएगा, पूरा गल जाएगा बैंगन एकदम। तो बैंगन मेरा दोनों तरफ से ऑलरेडी फ्राई हो चुका है। तो इसी तरह से मैं देख रही हूँ, चेक कर ले रही हूँ, कोई अगर बैंगन जहाँ पर जो फ्राई नहीं हुआ है उसको भी थोड़ा सा पलट देंगे। ऑलमोस्ट हम लोग का बैंगन फ्राई हो चुका है। अभी अभी थोड़ा भी बाकी नहीं है, जितना है वो कढ़ाई का जो हीट है उसके हिसाब से वो बन जाएगा। तो चलिए बैंगन फ्राई भी हम लोग का हो गया। तो आज मैंने पत्ता गोभी का सब्जी और ये बैंगन का भाजी, ये दो रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर किया है। आप लोगों को कैसा लगा ये हमें कमेंट।